नमस्कार दोस्तो आपके अपनी यूटूब चैनल वेड सक्सेस वीद पीजिय में हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं वेटनरी लाइफ स्टोक की जो भी कंडिडेट तेहरी करें यानि LSA की तेहरी करने वाले कंडिडेट है LSA की तेहरी करते हैं यानि पसुदन साहिक की पसुदन साहिक की तेहरी करने वाले कंडिडेट है बीए सब के अंदर हेड कॉंस्टेफल की वेकेंसी आई थी और कैनल मेल की वेकेंसी आई थी उनकी तेहरी करने वाले कंडिडेट है और जाने अन जाने में स्टेट कोवर्मेंट की बात करें स्टेट ग वेटिनरी लाइव स्टोक से संबन्दी थे लाइव स्टोक से संबन्दी जितने भी कम्प्लिटेट एक्जाम आते हैं उनकी त्यारी अगर आप लोग कर रहे हो तो हमारी यूटुब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो अथा लगे थे वीडियो को लाइक करना क् हम स्टार्ट करने वाले हैं मैडिसिन जो सब्जेक्ट है वो कम्पलेट करवाने जा रहे हैं तो पूरा टॉपिक वाइज इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि पहले हम क्या करेंगे उसके बाद में क्या करने वाले हैं इससे पहले अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार ही करने ठीक है तो पहले मैंने जेनेटिक्स कंपलेट करवा दी है जेनेटिक्स है वो कंपलेट करवा दी है उसका वीडियो आप लोग को प्ले लिस्ट में मिल जाएगा पूरा एक से लेके और बारा वीडियो के अंदर मैंने पूरी जेनेटिक्स करवा दी है ज्यादा लं जिनके अंदर जेनेटिक्स जो पार्ट है वो लगता है तो आप लोग उस वीडियो को पढ़ सकते हो जाहिए अभी उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में देदू वहाँ पे जाके आप लोग प्ले लिस्ट में जाहिए और प्ले लिस्ट से आप लोग क्या कर सकते हो उनको प कर रहे हैं दोस्तों मेडिसन जो सब्जेक्ट है वो हम स्टार्ट कर रहे हैं तो मेडिसन से हम क्या करेंगे पहला वाला वीडियो करेंगे उसके बाद में दूसरा तीसरा इस परकार से कंप्लेट करेंगे कंप्लेट करने के बाद में नेक्स जो सब्जेक्ट से स्टार्ट क करेंगे उसको भी इसी परकार से कंप्लेट करेंगे अगर हमारे जब जब हमारे दस सब्जेक्ट कंप्लेट हो जाएंगे वेटरिनरी लाइफ स्टोक एसिस्टेंट के यानि एपसुदंस है कि दस सब्चेक्ट कंप्लेट होंगे दस सब्चेक्ट कंप्लेट होते ही हम क्या करेंगे क्रेस कोर्स चालू करेंगे क्रेस कोर्स है वो स्टार्ट कर देंगे यानि पूरी बुक एक ही वीडियो के अंदर चाहे वो 4-5 गंटे की कलास के अंदर complete करवा देगे यानि जल्दी जल्दी फास्टली revision करवाएंगे हम पूरा subject का ठीक है आपको ये idea कैसा लगा हमें बताइए comment box में comment करके जुरूर बता रहे अगर आपकी कोई भी अन्य राय है तो भी आप लोग हमें बता सकते हो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो में हम आगे बड़े उससे पहले मैं आप लोग को बता देता हूं कि genetics जो part है वो हमने कर लिया है आज हम स्टार्ट करने वाले medicine यानि veterinary medicines की जो class है वो हम स्टार्ट करने वाले medicines की बात करते हैं पूरी theory part मैं आप लोग को इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ अगर आप लोग हमारे से जुड़ना चाहते हो चाहिए यूटूब की बात करते हो यूटूब पे जैसे ही आप लोग कलिक करते हो तो यूटूब चैनल पे चले जाओगे टेलिग्राम पे कलिक करते हो तो टेलिग्राम से जुड़ जोकते हो वाटसप गुरूप से बात करें तो वाटसप गुरूप के भी अलग से मैं डिस्क्रेप्शन में भी लिंक दे दूँ हूँ अगर आप PDF को पर्चेज करना चाहते हो तो उसका भी लिंक मैं दे दूँ हूँ अपने फोन के अंदर पढ़ सकते हो और इसके साथ साथ आप लैप्टॉप के अंदर भी पढ़ सकते हो यानि तमाम जो सुविदा दी गई है उनका फाइदा उठाई है क्योंकि अगर फोन में पढ़ते हो आप लोग वीडियो लेक्षर देखते हो उसके बाद में आप प्रिंट निकलवाते हो तो बैटर तरीके से आप पढ़ सकते हो उसके अंदर कुछ अलग से लिखना होता है वो भी लिख सकते हो ठीक है दोस्तों सभी सब्जेक्टों के आपको पीडियाप मिल जाएगी पीडियाप मिल जाएगी 40-50 रुपय के अंदर ठीक है दोस्तों सभी सब्जेक्टों की जो पीडियाप हो आपको 40-50 रुपय के अंदर मिलने वाली है तो आप लोग जाहिए लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएग इस पूरी सीरीज के अंदर तो उसके बारे में हम जानकारि ले लेते हैं थोड़ी-थोड़ी सामाने जानकरी के अंदर मेडिसिन का पूरा परीचय देंगे कि कौन-कौन से परकार के रोग होते हैं किस परकार के रोग जो विस्तरित रूप से फैलने वाले रोग है वो कौन से होते हैं समाने रूप से फैलने वाले रोग कौन कौन से हैं यानि समाने जानकरी हम इसके अंदर लेने वाले है ठीक है उसके बाद में हम बात कर लेते हैं जो next है हमारा वो है रोग के परकार यानि किस परकार से रोग फैलते हैं अब यहां पर बात हमने कर ली कि किस परकार के रोग होते हैं उसके बाद में हम एक एक अगर रोग हो जाते हैं तो लक्सन कौन कौन से हम डाइगनोस कैसे कर सकते हैं इसको डाइगनोस करने के बाद में उसका जो लास्ट में पढ़ेंगे वो है उपचार यानि ट्रेट्मेंट क्या हो सकता है अगर ट्रेट्मेंट नहीं भी होता है तो भी पहले हम क्या उपचार क जो पहले नहीं पहले उसके लिए vaccination कौन सी लगाएं वो उसके बारे में पढ़ेंगे उसके बाद में अगर रोग हो गया है तो उसके डाइगनोस कैसे करेंगे symptoms क्या होंगे symptoms का हमें पता चल गया तो उसका उपचार यानि treatment क्या होता है treatment होने के बाद में उसका फिर से ध्यान कैसे रखेंगे इनके बारे में हम चर्चा करने वाले और इसके साथ साथ हम ये भी चर्चा करेंगे कि किसी भी रोग का दूसरा नाम है वो भी कौन सा है यानि किस रोग को किस नाम से भी जाना सकती यानि अलग-लग रोगों को अलग-लग नाम से डिफाइंट किया जाता है veterinary language के अंदर तो इनके बारे में हम चर्चा करने वाली यानि सभी जो उसके बाद में सबसंतंतर के समंदित बिमारी है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे कि कौन सी metabolism है या नहीं है ठीक है उसके बाद में सबसंतंतर के जो बिमारी है completely जो बिमारी है या रोग है उनके बारे में हम चर्चा करेंगे लेकिन विश्तरी तुरुप से पढ़ाएंगे एक वीडियो के अंदर एक पूरा complete topic करवा देंगे हम तो आप लोग हमसे जुड़िये और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like जुरूर करना दोस्तों और इसके साथ थोड़ा सा मैं आप लोग को पहले ही बता देता हूँ उसके बाद में हम चलेंगे जो next है वो उसके बाद टोपिक भी ठीक है next वीडियो के अंदर पूरा topic करवाएंगे और next वीडियो से हम पूरी जो ये subject वो स्टार्ट करतेंगे तो ये पहला थोड़ा सा वीडियो था ये मैंने इसलिए बनाए था ताकि आप लोग को पता चल सके हम करने वाले क्या है इसी परकार से हमने genetics में बनाए इसी परकार से अन्य जो subject हों उन्हों में भी हम करवाएंगे लेकिन ये जो वीडियो है ये इसलिए बना रहे है कि LSA की तहरी कर सकते हैं वह आप लोग इस वीडियो के माद्यम से आप पे BSAP के अंदर head constable के vacancy उसके लिए भी उप्योगी है BSAP के अंदर ही channel mail की vacancy निकल के आ रहे है उसके लिए भी उप्योगी है तो तमाम जितनी भी विकेंसी निकलती है वेटरनरी से समधी चाहिए state government की हो या center government की हो अदर state की हो तो उनके लिए भी उप्योगी होने वाली ये classes ठीक है तो हम सबसे पहले बात कर लेते है health की health होता क्या real में health होता है प्राणी सरीर में समाने कारिय की सर्चना और बनावट को यह health कहते है या जो भी पसु सरीर है पसु सरीर की समाने जानकरी होती है और यह किसी भी सरीर की काडिया की क्या है उसकी बनावट कैसी है यह सारे कि सारे पूरा ढंचा होता है इस ढंके को हुम क्या कहते है health के हुआते हैं अब d based क्या होती है हल्थ हमे पता चल गया कि हेल्थ वास्तह में होता है उसके बाद में disease अगर इसमें हेल्थ के अंदर किसी भी परकार का विकार उत्पन हो जाता है तो वो क्या होता है डिजीज होता है जैसे पराणी के सरीर में कारियकी और सर्चना और बनावट में किसी भी परकार का परिवरतन को ही डिजीज या रोक है ते यानि सिंपल सब्दों में मैंने बता दिया पहले तो हम बिल्कुल ही सवस्त हैं, सवस्त होने के बाद में अगर किसी भी परकार की तुरूटी आ जाती है, बनावट के अंदर या विकरती उत्पन हो जाती है, उसके बारे में भी हम विस्तरी तुरूप से जानेगी, लेकिन ये छोटी छोटी बाते हैं, मैं आप लोग को नॉर्मल ली बता रहा हूँ, अगर सामाने सरीर होता है, वो सामाने बनावट होती है, उसके अंदर विकार उत्पन हो जाता है, तो वो डिजीज हो गए, जैसे मान लीजे, एक नॉर्मल पसू है, अगर पैर में किसी भी प्रकार का फैक्चर हो गए, तो वो डिजीज उत्पन हो गई उसके अंदर, यानि रोग उत्पन हो गई है उसके अंदर, ठीक है, ये आप समझ गए होगे, यानि वो लंगडा के चलने लगए है, उसके अंदर वो डिजीज उत्पन हो चुकी है यानि उस ही क्या कहेंगे रोक कहेंगे उसके बाद में हम बात कर लेते हैं medicines की बात करें तो medicines काफी दो से तीन परकार की होते हैं लेकिन मुख्य रूप से clinic medicine और preventive जो medicine यानि पूरा रोक थान यानि पहले भी आप लोग को बता दिया कि दो परकार की होते हैं एक होते है clinic medicine second होते है preventive medicine ठीक है अब विज्ञान की वहसा का जिसमें पसू के रोकों की पहचान निदान उपचार और निंतरन किया जाते हैं इसी के अध्यन को पसू जिक्षा विज्ञान या जो लगाते हैं रोक आने से पहले लगाते हैं चाहे वो 6 मेहने के बात होती है या 3 मेहने पहले या लाइफ में एक बार ही लगाते हैं ये सारा सारा जो system होता है वो preventive medicine होते हैं कि पहले रोक था हम कर सकते हैं clinic medicine वो होती है दोस्तों कि हम बिमार हो गये मालनीजे temperature 101 से ज़्यादा चर रहा है किसी भी पसु का उसको भुखा रहा है उसका temperature 101 से 102 हो गया अब हम उसका इलाज करवाने ले जाते हैं डॉक्टर के पास हैं वो क्या करता है उसका diagnosis करता है फिर उसका treatment करता है वो जो treatment करता है वो clinic medicines के अंतर गताता है ठीक ह जो पहले हम vaccination लगाते है नॉर्मल पसु होता है और उस पसु के हम देखते हैं कि 6 मेने के बाद में बारिस आने वाली है और बारिस के अंदर जो रोग होते हैं पसु के अंदर वो रोग उत्पन ना हो उसके लिए हम क्या करते हैं preventing medicine लगाते है जैसे humans के अंदर जो polio की वे लग रहा है और आप लोग समझ भी रहोंगे उसके बाद में यहां पे देखिए थोड़ा सा मैंने definition भी लिखती है क्लिनिक मेडिसन इसके अंतरग वे विमारी आते हैं जिसमें पसू चिकत साले में चिकत सक के दुआरा निदान और उपचार किया जाता है मैंने पहले आप लोग को समझा दिया फिर से आपके समझ में आ गया हूँ उसके बाद में preventing medicine है इसके अंतरग वे विमारी आते हैं जिसमें पूरु से रोगताव संभव हो जैसे अफमडी का injection लगाते हैं एसेस का vaccination लगाते हैं BQ का BlackVater का जो हम vaccination लगाते हैं ये सारे क्या है ये रोग उत्पन नहीं हो इसके लिए पहले से ही रोगता हम injection लगाए जाते हैं या vaccination लगाए जाते हैं ये preventive medicine के अंदर आता है उसके बाद में हम जो next video के अंदर पढ़ने वाले वो रोगों के परकार के बारे हम पढ़ेंगे अगर ये PDF आप लोग purchase करना चाहते हो दोस्तों तो इस PDF को इस वीडियो का जो लिंक है वो description में मिल जाएगा और वीडियो कैसा लगा और जो मेरी ये strategy है वो कैसी लगई ताकि आप लोग को ये एक एक वीडियो के अंदर पूरी complete जो जानकर ये वो मिल सके और करम वाइज मिल सके तो comment box में comment करके बताना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंजय बार दोस्तों धन्यवाद